भारतीय जनता पार्टी के जो अध्यक्ष है ना, ये तो एक कार्टून नेटवर्क चैनल चला रहे हैं।
बस है आईफोन?
नहीं, मेरे पास बिल्कुल नहीं आईफोन। मैं खुद बोल रहा हूँ, मेरे पास आईफोन नहीं है। जम्मू कश्मीर में कहाँ पे आईफोन है सर? कुछ चंद लोग होंगे जिनके पास आईफोन होंगे, हमारे यहाँ पर तो नहीं आईफोन है। ये मूर्खों की गवर्नमेंट चल रही है, ये अनपढ़ मूर्खों की गवर्नमेंट चल रही है। पिछले दिनों किसी भाई ने भी यहाँ पे कहा था सोशल मीडिया पे, और मैं भी यही कहता हूँ, क्या जम्मू कश्मीर के जो पढ़े लिखे आईएएस ऑफिसर हैं, केएएस ऑफिसर है, बड़े बड़े रिटायर्ड जस्टिस हैं, कोई यहाँ पे एडवोकेट्स हैं, कोई भी ऐसा आपको नहीं मिलता कि इस यूटी को चला सके? आपने सारे लोग बाहर से लाए हुए हैं और उन्हीं के ऑर्डर आप जो वो बोलते हैं वो इम्प्लीमेंट करते हैं कि यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दो। एमएलए को हमारे डोगरी में कहते हैं झंझूड़ना नहीं जानते। तो आप इन लोगों को झंझूड़ो, इन लोगों से पूछो, जब आपके घरों में, आपके मोहल्ले में ये जनसभाएं करते हैं ना, तो वहां पर जाकर के इनसे पूछिए कि आज आप प्रॉपर्टी टैक्स की बात कर रहे हैं, तो प्रॉपर्टी टैक्स आप लोगे किनसे? किसानों से लोगे? उनकी ज़मीनें नापोगे? आप मुझे बताओ, किसानों को आज तक मुआवजा मिला है जब जब उनकी फसलें खराब होती हैं?
नमस्कार, द पब्लिश में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं वरुण शर्मा। प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर इस समय जमकर बवाल जो है वो जम्मू कश्मीर में देखने को मिल रहा है और प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर जम्मू बंद की भी चेतावनी जो है वो तमाम संस्थाएं दे चुकी हैं। कल chamber of commerce and industry के अध्यक्ष अरुण गुप्ता जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और एक हफ्ते का समय जो है वो सरकार को दिया है। अगर ये प्रॉपर्टी टैक्स वापस नहीं लिया गया तो जम्मू कश्मीर को बंद भी किया जाएगा, ये बार एसोसिएशन भी कह चुकी है। इसी मुद्दे पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ सनी संगराल जी हैं, जो कि युवा नेता हैं। कुछ समय पहले इन्होंने अपनी पार्टी का दामन थामा है। सनी जी, पहले तो स्वागत करना चाहूँगा आपका।
नमस्कार।
प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर हर सियासी पार्टी जो है वो अपनी राय दे चुकी है। आपकी अपनी क्या राय है और आपकी पार्टी की क्या राय है कि प्रॉपर्टी टैक्स लगना चाहिए या फिर नहीं?
नहीं, प्रॉपर्टी टैक्स नहीं लगना चाहिए। देखिए, आप बताइए जम्मू कश्मीर के हालात कैसे चल रहे हैं। कोविड के बाद तो हमारे जम्मू कश्मीर में हालात बिल्कुल बिगड़े हुए हैं। आप गाड़ी लेते हैं, गाड़ी का टैक्स दे रहे हैं, गाड़ी के बाद गाड़ी के जब गाड़ी कागज़ जाते हैं आरटीओ ऑफिस में तब भी टैक्स दे रहे हैं। उसके बाद जब आप रोड पे गाड़ी लाते हैं, पेट्रोल डीजल पे भी आप टैक्स दे रहे हैं। तो आप मुझे बताइए, मकान खरीदते हैं, प्रॉपर्टी की बात कर लो, प्रॉपर्टी खरीदते समय स्टाम्प ड्यूटी लगती है, तब भी आप पैसे दे रहे हैं, कागज़ों में वो दे रहे हैं। अब म्यूनसिपलिटी वाले जो है आपके घर से अगर गार्बेज उठाते हैं, कोई कूड़ा कचरा उठाते हैं, तो तब भी आप उनको पैसे दे रहे हैं। तो अपने ही घर का हमने टैक्स देना, ये कोई बात तो बनती नहीं।
और अगर आपने कुत्ता भी रखा हुआ है तो कुत्ते को रखने का भी टैक्स
बिल्कुल, बिल्कुल। डॉग भी अगर आपने रख लिया है तो आपने उसका भी टैक्स देना है। मुझे तो लग रहा है कि पता नहीं कौन सा ऐसा इनका मतलब सलाहकार है जो इनको रात को सलाह देते हैं, तो ये कोई सस्ता सा नशा करके में ऑर्डर निकाल देते हैं, जिसमें ये एडमिनिस्ट्रेशन को ये पता ही नहीं लगता कि आप जम्मू कश्मीर वाले लोगों के ऊपर ऐसे ऐसे टैक्स थो, थोप रहे हैं जिस वजह से लोग परेशान हो रहे हैं। आप मुझे बताइए, क्या भारतीय जनता पार्टी के लोगों को नहीं समझ आ रही? वो आज सत्ता में बैठे हुए हैं। मैं किसी एक सोशल मीडिया पे उनके प्रदेश अध्यक्ष का इंटरव्यू सुन रहा था, वो बोलते हैं जी हमने राजा महाराजा साहब की छुट्टी दिलाई, छुट्टी तो लोगों ने दिलाई, उन्होंने क्या किया? मुझे ये बताओ, प्रॉपर्टी टैक्स की बात करते हैं, वो बोलते हैं जी एक लीडर है इनका भारतीय जनता पार्टी का, जो पूर्व डिप्टी सीएम भी रह चुके हैं, उनके बेटे कहते हैं, ट्वीट करके कह देते हैं जी इतने की तो कोल्ड ड्रिंक पी देते हैं। मैं बोलता हूँ जी कोल्ड ड्रिंक पीने आप पी सकते हैं, मगर आम लोग नहीं पी सकते। आप मुझे ये बताइए कि आप कौन सी बातें कर रहे हैं?
कोल्ड ड्रिंक और चिकन का भी जिक्र किया कि चिकन भी खाते हैं।
चिकन भी खाते हैं। अब मैं माननीय हमारे एलजी साहब से मैं ये कहना चाहूँगा कि एलजी साहब, आपने कल एक बयान भी दिया है जम्मू कश्मीर वासियों के लिए। आपने एक बयान दे दिया, बयान में आपने ये कह दिया कि जम्मू कश्मीर के लोग ना बिजली का किराया देते हैं ना पानी का किराया देते हैं। आप क्या हमारे लोगों को मुफ्तखोर समझते हैं? क्या जम्मू कश्मीर के लोग बिजली का किराया नहीं देते? क्या पानी का किराया नहीं दे रहे हैं? आप रेवेन्यू चेक कीजिए। आप हर इंसान को एक नज़र से देखते हैं। क्या जम्मू, हाथ की पांच उंगलियां हैं ना अगर, तो पांचों उंगलियां एक जैसी नहीं होती। आपने सबको एक बड़ी सभा के बीच में आप कह देते हैं जम्मू के लोग जी मुफ्तखोर हैं, ना बिजली का किराया देते हैं ना पानी का किराया देते हैं, आईफोन रख लेंगे, डाटा रख लेंगे, गेम्स चलाएंगे। मैं एलजी साहब से, माननीय एलजी साहब
जम्मू कश्मीर में कितने लोगों के पास आईफोन होगा? आपके पास है आईफोन?
नहीं, मेरे पास बिल्कुल नहीं आईफोन। मैं खुद बोल रहा हूँ, मेरे पास आईफोन नहीं है। जम्मू कश्मीर में कहाँ पे आईफोन है सर? कुछ चंद लोग होंगे जिनके पास आईफोन होंगे, हमारे यहाँ पर तो नहीं आईफोन है। मगर मैं आप लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि आज भी वक्त है, भारतीय जनता पार्टी को खास तौर से ये अपील करना चाहूँगा कि आज भी वक्त है, ये जो आप पॉलिसियाँ जम्मू कश्मीर में चला रहे हैं ना, ये पॉलिसियाँ चलाना बंद कर दीजिए।
भारतीय जनता पार्टी के जम्मू कश्मीर के प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना का कहना है कि ये मोदी सरकार ने टैक्स नहीं लगाया हुआ है।
तो किसने लगाया? ये खजाना आप लेंगे, जम्मू के लोगों को आप लूटेंगे, उनसे पैसे लेकर के कहाँ जाएंगे? वो बोलते हैं जी हमें यहाँ पे चलाने के लिए, स्टेट चलाने के लिए, यूटी चलाने के लिए हमें पैसा चाहिए। रेवेन्यू इकट्ठा करने का और भी बड़े जरिए। आप मुझे बताइए, रियासी में लिथियम मिला, जम्मू कश्मीर में कितनी बड़ी उपलब्धि है, वो वहाँ से रेवेन्यू नहीं आना है? जम्मू कश्मीर स्टेट से आपको, आपको यूटी से, यहाँ से आपको लिथियम मिला है।
दिल्ली जाएगा ना पैसा
नहीं, तो। दिल्ली जाएगा तो दिल्ली वाले यहाँ पे हुक्म भी तो दिल्ली वालों का ही चल रहा है। मैं आज एक बात कहना चाहता हूँ, ये बेसिकली पता क्या है, ये मूर्खों की गवर्नमेंट चल रही है, ये अनपढ़ मूर्खों की गवर्नमेंट चल रही है। पिछले दिनों किसी भाई ने भी यहाँ पे कहा था सोशल मीडिया पे, और मैं भी यही कहता हूँ, क्या जम्मू कश्मीर के जो पढ़े लिखे आईएएस ऑफिसर हैं, केएएस ऑफिसर है, बड़े बड़े रिटायर्ड जस्टिस है, कोई यहाँ पे एडवोकेट्स हैं, कोई भी ऐसा आपको नहीं मिलता कि इस यूटी को चला सके? आपने सारे लोग बाहर से लाए हुए हैं और उन्हीं के ऑर्डर आप जो वो बोलते हैं वो इम्प्लीमेंट करते हैं कि यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर दो। आप मुझे बताइए कि ये भारतीय जनता पार्टी के जो अध्यक्ष है ना, ये तो एक कार्टून नेटवर्क चैनल चला रहे हैं यहाँ पर। मुझे ये नहीं समझ आती कि ये जम्मू के कश्मीर के लोगों को समझते क्या है, गुमराह कर रहे हैं। और मैं खास तौर से एक बात कहूँगा, आम जनता को ये कहना चाहता हूँ कि आप एमएलए बनाना जानते हो, एमएलए को हमारे डोगरी में कहते हैं झंझूड़ना नहीं जानते, तो आप इन लोगों को झंझूड़ो।
इन लोगों से पूछो, जब आपके घरों में, आपके मोहल्ले में ये जनसभाएं करते हैं ना, तो वहां पर जाकर के इनसे पूछिए कि आज आप प्रॉपर्टी टैक्स की बात कर रहे हैं, तो प्रॉपर्टी टैक्स आप लोगे किनसे? किसानों से लोगे? उनकी ज़मीनें नापोगे? आप मुझे बताओ, किसानों को आज तक मुआवजा मिला है जब जब उनकी फसलें खराब होती हैं? पिछली बार हमारे यहाँ पे पूरे बॉर्डर एरिए में राइस जो है उसकी सारी फसल खराब हुई। मैं बोलता हूँ आज तक मुआवजा दिया? क्या दे रहे हो आप? दो दो हज़ार रुपया, दो दो हज़ार रुपये में क्या दे रहे हो आप? आटा चावल दे रहे हो। मुझे ये बताओ, आटा चावल आप जो आज दे रहे हो ना, मुझे बताओ कि कौन सी, 75 साल हो गया देश आज़ाद हुए, कौन सी गवर्नमेंट ने नहीं दिया आटा चावल? पहले तो लोगों को मिट्टी का तेल भी मिलता था, चीनी भी मिलती थी, आपने तो वो भी छीन ली। आपने एक बैग दे दिया और बैग के ऊपर मोदी जी का फोटो लगा दिया। आप तो अपनी एडवर्टाइजमेंट कर रहे हो। मुझे, मैं लोगों को ये कहना चाहता हूँ कि मेरे जम्मू कश्मीर के जितने भी लोग हैं, इन, इनसे अपील करना चाहता हूँ कि कम से कम ये लीडर जब भारतीय जनता पार्टी के आपके पास आते हैं ना, उनको ये चीज़ें पूछिए। आप अपने बच्चों का, अपने लोगों का भविष्य जो है खराब नहीं कीजिए। और ये ये जो दिल्ली की जो पॉलिसी हमारे जे एंड के में चल रही है, ये कभी नहीं चलने देंगे, कभी नहीं चलने देंगे। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी हमेशा इन लोगों के खिलाफ है जो हमारे लोगों का सौदा करेंगे।
अल्ताफ बुखारी जी ने भी एक बयान दिया है रविंदर रैना को लेके। उन्होंने कहा है कि जब वो विधानसभा में होते थे तब वो शेर की तरह गरजते थे, लेकिन अब वो बिल्ली बन चुके हैं।
बिल्कुल बिल्ली बन चुके हैं। अगर बिल्ली नहीं बनेंगे तो उनको रखेंगे यहाँ पे? वो भारतीय जनता पार्टी उठा करके उनको फेंक देगी कहीं पे। अब वो उनको देखो, प्रॉपर्टी टैक्स पे वो खुद बोल ही नहीं सकते। देखो कितनी रील्स चल रही हैं फेसबुक पे, बोलते ही नहीं है। बस होगा, ये होगा, वो होगा। मुझे एक बार बताइए, अपना क्लियर स्टैंड कीजिए ना रविंद्र रैना जी, अपना क्लियर स्टैंड कीजिए। जम्मू कश्मीर के लोग आपको देखना चाहते हैं, बोलना चाहते हैं कि आप बोलें तो सही, प्रॉपर्टी टैक्स लगना चाहिए या नहीं लगना चाहिए। आप कैसे बोल रहे हैं? आप कम से कम हमारे जम्मू कश्मीर के लोगों से पैसा वसूल के आप दिल्ली लेना चाहते हैं। जम्मू कश्मीर में कितना टूरिस्ट आता है? टूरिस्ट आता है, यहाँ पे पैसा देता है, हमारे लोगों की रोजी रोटी चलती है। आप मुझे बताइए, जिस तरह से जो आप ये काम कर रहे हैं ना, ऐसे नहीं चलेगा। आपको अगर पैसा ही इकट्ठा करना, मैं आपको एक और बात बताऊं, ये पैसा कहाँ पे जाना है? ये पैसा इकट्ठा करके ये नहीं है कि हमारी जीडीपी बढ़ेगी। ये अडानी जैसे लोग, अंबानी जैसे लोग जो आज किसी वजह से जिनके शेयर डाउन हो जाते हैं, जब वो बैंकों को घाटा दिलाते हैं ना, करोड़ों के घाटे जो है हमारे हिंदुस्तान की गवर्नमेंट को होते हैं, या कोई नीरव मोदी वगैरह जो यहाँ से पैसा इकट्ठा करके जब भाग जाता है, जब वो नुकसान होता है, वो पैसा किनसे लेना है? अब बैंक तो डूब रहे हैं ना, जीडीपी तो डूब रही है। वो सोचते हैं किसी ना किसी तरीके से गरीबों से ये पैसा हट इकट्ठा किया जाए और अपने खजाने भरे जाए। अपने पास तो इनके पास अच्छी क्वालिफिकेशन है नहीं कि आप जीडीपी को बढ़ा सके। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि ये आप गरीब लोगों को तंग करना बंद कर दीजिए।
देखिए सर जी, एक सवाल मैं आपसे और करना चाहूँगा। जम्मू म्युनिसिपल लिमिट्स में जो है वो ये प्रॉपर्टी टैक्स जो है वो लगने जा रहा है, लेकिन ना ही आपने जम्मू के मेयर को के साथ बातचीत की, ना ही आपने श्रीनगर के मेयर से बातचीत की। ये साफ तौर से तानाशाही देखी जाए, ना ही आपने जम्मू के मेयर से बातचीत कर रहे हैं, ना ही आप श्रीनगर के।
वही तो मैं कहना चाहता हूँ, जम्मू म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जो बनी है उन लोगों को भी चुन के भेजा हुआ है। हमारे जम्मू कश्मीर में जितनी भी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है लोगों ने चुन के भेजा है। पहले उनसे फैसला लीजिए ना, अगर वो कहते हैं प्रॉपर्टी टैक्स लगना चाहिए तो आप पास कीजिए। आप कोई भी फैसला लेते हैं, आप पीछे से ऑर्डर कैसे निकाल देते हैं? अगर आपने खुद ही ऑर्डर करने हैं तो अगर आठ नौ साल से आपने यहाँ पे असेंबली के इलेक्शन नहीं कराई तो कॉरपोरेशन की भी क्यों कराते हैं, पंच सरपंचों की करवाते हैं? क्योंकि ऑर्डर तो आप ही ने देने हैं, तो फिर उन लोगों को क्यों परेशान करते हैं? आज मुझे बताइए, कॉरपोरेशन वाले बोलते हैं हम जनरल हाउस की मीटिंग करेंगे कि हमने ये होगा वो होगा, मगर मुझे ये बता दीजिए ये कॉरपोरेशन वाले भी क्या करें अब, क्योंकि उनकी सुनता कोई नहीं। रविंदर रैना की नहीं कोई सुनता। मुझे आज तक ये नहीं समझ आता कि इन ये लोग सिर्फ एक मतलब कार्टून नेटवर्क चलाने के लिए रखे हैं लोगों को, बस हम ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, मगर ज़मीनी स्तर पे ये कुछ लोग नहीं कर रहे।
आखिरी सवाल आपसे ये करना चाहूँगा, आपकी अपनी पार्टी का इस प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर क्या स्टैंड रहेगा आने वाले दिनों में, क्योंकि एक अप्रैल से तो प्रॉपर्टी टैक्स शुरू हो जाएगा।
देखिए, हमारी प्रॉपर्टी टैक्स के अगेंस्ट हम जगह जगह प्रोटेस्ट कर रहे हैं। कल ही आ, हमारे प्रोविंशियल प्रेसिडेंट जो है मंजीत सिंह जी है, उनकी अध्यक्षता में हमने रामगढ़ में भी प्रोटेस्ट किया है। ऐसे ही हमारे हर डिस्ट्रिक्ट वाइज, हमारे कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज जो है हम प्रॉपर्टी टैक्स के खिलाफ जो है प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं, आने वाले टाइम में बुखारी साहब हमारे जम्मू कश्मीर के चीफ मिनिस्टर बनेंगे, ना प्रॉपर्टी टैक्स लगने देंगे और ना ही ये जो बुलडोज़र बाबा वाला जो है ना शोर चल रहा, ये बिल्कुल बंद करेंगे। जो लोग जिन ज़मीनों पे बैठे हैं उनकी ज़मीनों को भी रेगुलाइज करेंगे, कॉलोनियाँ रेगुलाइज करेंगे, और ये वाले जो है ना प्रॉपर्टी टैक्स या ये वाला टैक्स वो वाला टैक्स, ये नहीं लगने देंगे। हम हमेशा लोगों के साथ चलेंगे और वो काम करेंगे। अपनी पार्टी जम्मू कश्मीर, अपनी पार्टी पहले जम्मू कश्मीर के अपने लोगों से फैसला लेंगे, क्या करना है वही किया जाएगा, ऐसे थोपा नहीं जाएगा। अगर आपने कॉरपोरेशन बनाई, कॉरपोरेशन से पूछो, जब सरकार होगी तो हम ऐसा जो भी फैसला लेंगे लोगों के हित में, लोगों से पूछ के फिर फैसला लेंगे।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सनी हमसे बातचीत करने के लिए। तो सनी संगराल जी थे जो कि अपनी पार्टी के युवा नेता है, और साफ तौर से अल्ताफ बुखारी ने भी ये कह दिया कि जब हमारी सरकार आएगी तो हम इस तरह के प्रॉपर्टी टैक्स को जो है वो रिजेक्ट कर देंगे। लेकिन आने वाले दिनों में देखिए कि जम्मू बंद की कॉल होती है या फिर नहीं, क्योंकि तमाम संस्थाएं जम्मू बंद की चेतावनी दे चुकी हैं। इस पूरे मामले को लेकर आपकी अपनी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखें। बन रहे हैं द पब्लिश के साथ। धन्यवाद।